नमस्कार, Reena's Food Corner में आपका स्वागत है। कुछ मीठा खाना हो और हेल्दी भी खाना हो, कम घी या तेल का, तो लड्डू इस तरह से बनाएं। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर ले, और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर ले। ये रेसिपी किसी के रिक्वेस्ट से बनाई गई है। आइए देखिए कम घी से कैसे लड्डू बनाते हैं। टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ इसे बनाएंगे। क्योंकि इस लड्डू में कम घी का इस्तेमाल किया गया है, इसलिए आप नॉन स्टिक पैन लें। आप स्टील की भी कढ़ाई में इस लड्डू को बना सकते हैं। सबसे पहले ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करेंगे। आप अपने मनपसंद की कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। इसके लिए मैंने बादाम, काजू, मगज, अखरोट, पिस्ता, एक टेबल स्पून पोस्तो लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए ड्राई रोस्ट करेंगे। आप इसे घी में भी भून सकते हैं। डेढ़ टेबल स्पून मैंने अलसी लिया है रोस्टेड। फिर से थोड़ा सा इसे गर्म कर लेंगे। ड्राई फ्रूट्स भून गए हैं, अब इसे ठंडा करेंगे, जार में निकाल लेंगे, दरदरा पीस लेंगे। वन फोर्थ सूखे नारियल को ग्रेट कर ले, इसे थोड़ा सा भून ले लगभग एक मिनट के लिए। आप डेसिकेटेड नारियल इसमें ना इस्तेमाल करें, उसका टेस्ट अच्छा नहीं आता है। इस लड्डू में नारियल को भूनने के लिए आप घी का इस्तेमाल ना करें। इसे किसी बर्तन में निकाल लेंगे। एक चम्मच घी डालें, इसे फैला लें। वन फोर्थ कप मैंने गोंद लिया है, लगभग दो टेबल स्पून इसमें डालें। लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे सेकें, लगातार चलाएं। कुछ देर के बाद ये पॉपकॉर्न की तरह फूल जाता है। फिर से एक चम्मच घी डालें, बचे हुए गोंद को फिर से डालें, फिर से इसे लगातार चलाएं लो टू मीडियम फ्लेम पर। यदि आप ज़्यादा घी इस्तेमाल करते हैं तब भी आप लो टू मीडियम फ्लेम पर ही सेकें। हाई फ्लेम पर जब हम इसे सेकते हैं तो अंदर से कच्चा रह जाता है। यदि गोंद का टुकड़ा बड़ा हो तो उसे छोटे टुकड़े में तोड़ लें, तब सिकाई करें। इसे भी अब निकाल लेंगे। टू थर्ड कप इसमें भुने हुए मखाने लें, आधा मिनट के लिए इसे फिर से गर्म कर लें। यदि आपके पास भुने मखाने ना हो तो लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए मखाने को भून लें। उसी पैन में एक कप गेहूं का आटा लें और वन फोर्थ कप बेसन लें। अब इसे लो फ्लेम पर ड्राई रोस्ट करेंगे। आप घी का भी इस्तेमाल करके इसे भून सकते हैं। लगातार इसे चलाएंगे। हाई या मीडियम फ्लेम ना करें, जिससे ये आटा जल जाएगा। इसे लगातार चलाते रहें।
जब आटा भून जाता है तो उसका स्मेल चारों तरफ़ फैल जाता है और थोड़ा कलर भी चेंज हो जाता है। आटा भून गया है। अब इसमें दो चम्मच घी डाल दें। आप बिना घी का भी बना सकते हैं। जब हम घी डालते हैं तो इसको दबा दबा करके भुने हुए आटे और बेसन में मिलाएँ, जिससे लड्डू बांधने में आराम हो जाता है। चूँकि आटा और बेसन भुना हुआ है, इसलिए घी को पिघलाने की ज़रूरत नहीं है, इसके हीट से पिघल जाता है। अब इसमें भुने हुए ड्राई फ्रूट्स के पाउडर डाल दें, भुने हुए ग्रेटेड नारियल भी डाल दें, थोड़ी सी किशमिश डाल दें, मखाने, गोंद और तिल भुने हुए तीनों को मिक्सी में पीस लें, दरदरा उसको भी डाल दें। इसे किसी बड़े बर्तन में निकाल लें, इससे लड्डू बनाने में आसान हो जाएगा। उसी पैन को पोंछ करके लगभग एक कप मैंने कटे हुए गुड़ लिए हैं, उसमें वन फोर्थ कप पानी डाल दें, इसे पिघला लें। इसकी चाशनी हमें नहीं बनानी है, थोड़ा सा इसे स्टिकी ही रखना है। जब हम हाथों में लेते हैं इस गुड़ के सिरप को, थोड़ा ये चिपचिपा ही रहता है। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लें, बीच में गड्ढा करें। लगभग एक चम्मच इसमें सूंठ पाउडर डाल दें। गुड़ के सिरप को छान लें, जिससे कोई गंदगी होगी तो छन जाएगी। अब इसे मिला लेंगे चम्मच से, चूँकि अभी गर्म है इसलिए चम्मच से ही मिलाएं। अब हाथों से मिला लें। लड्डू बनाने के लिए हाथों में घी लगाएं, थोड़ा सा पार्ट लें और इसका लड्डू बना लें। शेप एंड साइज़ अपने मनपसंद के लें। यदि आप चीनी का लड्डू बनाना चाहते हैं तो पीसी चीनी लें, भुने हुए आटे में मिला दें और गरम में ही लड्डू बना लें। पीसी चीनी से लड्डू बनाने में दिक्कत होती है तो थोड़ा सा घी मेल्ट करके डाल दें। यदि आपको घी पसंद ना हो तो थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल करें, तब जा कर के पीसी चीनी से लड्डू बन जाता है। आटा और बेसन की जगह पर आप अपने मनपसंद का कोई भी आटा ले लें और उससे भी लड्डू बनाया जा सकता है। यदि आप किसी तरह का भी आटा नहीं लेना चाहते हैं तो भुने हुए ड्राई फ्रूट्स और भुने हुए गोंद को पीस लें और उसे एक चम्मच खाएं दूध के साथ, तब भी वो हेल्दी होता है। यदि आप कार्ब्स कॉन्शियस हैं तो इस स्टेप को फॉलो करें।
तो यह था गोंद का लड्डू बनाने का आसान तरीका, जिसे कम घी में बनाया गया है। आप इसे बनाएँ और अपना अनुभव Reena's Food Corner में कमेंट करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर भी करें। यदि आपको कोई सजेशन देना हो तो प्लीज़ दें। मेरे और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and thanks for watching.